हाय, हार जीत तो परिणाम है, कोशिश करना हमारा काम है। अपनी जमी अपना आकाश पैदा कर, अपने हर कदमों में एक नया विश्वास पैदा कर। मांगने से मंजिल नहीं मिलती मेरे दोस्त, अपने हर कदम में एक नया इतिहास पैदा कर। जी हाँ, कुछ इसी प्रकार के भाव के साथ एक फिल्म आ रही है जिसका नाम है Rashmi rocket, और वो उसके ट्रेलर को देखकर कुछ ऐसा ही लगता है। आपने रॉकेट तो देखा होगा, वो जहां गिरता है वहां पर सिर्फ उसकी शक्तियां ही दिखती हैं, और इस फिल्म में भी जो रश्मि का कैरेक्टर निभा रही हैं वही दिखती हैं, और वो किस तरीके से अपनी शक्ति से इस दुनिया से लड़ती हैं वो दिखाया गया है और काफ़ी अट्रैक्टिव है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं Rashmi rocket trailer की, जो ZEE5 पर 15 अक्टूबर को रिलीज होगी। तो इसके बारे में बात करेंगे, लेकिन video में आगे जाने से पहले प्लीज़ हमारे इस चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाइए ताकि जो भी नए video आते हैं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आगे बढ़ते हैं। जब आप इस ट्रेलर को देखते हैं तो वाकई ये बहुत अपीलिंग ट्रेलर है और काफ़ी अट्रैक्टिव भी है। इसमें जिस तरीके से Taapsee Pannu काम करती दिखती हैं, उनका मेहनत दिखता है और एक एथलीट की भूमिका में वो हैं, और जिस तरीके से उन्होंने अपने बॉडी को एक एथलीट के रूप में ट्रांसफॉर्म किया है, ये वाकई में काबिल तारीफ है। बहुत मेहनत का काम है और उनका एक्टिंग भी इसमें बहुत अच्छा दिखता है। तो जब आप ट्रेलर देखते हैं तो पता चलता है कि रश्मि एक छोटे शहर की लड़की है जिसके सपने बहुत बड़े हैं और वो इस बड़े सपनों को पूरा करने के लिए आगे बढ़ती है, खूब मेहनत करती है और वो बन जाती है एथलीट, कई पुरस्कार जीतती है। लेकिन एक बार ऐसा होता है कि उसे अपना जेंडर टेस्ट कराना होता है और उसके बाद जो जेंडर टेस्ट का रिजल्ट आता है वो कुछ ऐसा होता है जिसके कारण उसकी दुनिया ही पलट जाती है। वो गिरफ्तार हो जाती है, उस पर कई आरोप लगते हैं और किस तरीके से वो दुनिया से लड़ती है वो इसमें दिखाया गया है। और उसका साथ देती हैं उनकी माँ Supriya Pathak, Taapsee Pannu के माँ का किरदार निभा रही हैं। यानी एक माँ जो शक्ति होती है और माँ की शक्ति बेटी को मिलती है, तो दोनों नारी शक्तियाँ किस तरीके से लड़ती हैं वो दिखाया गया है इस फिल्म में। तो ओवरऑल जब आप ट्रेलर देखते हैं तो कहीं से भी आप बोर नहीं होते हैं और अट्रैक्टिव आपको बांधे रखता है ये ट्रेलर। और इसमें जो वकील की भूमिका में है वो है हथौड़ा सिंह का कैरेक्टर आपको याद होगा, यानी अभिषेक बनर्जी इसमें वकील की भूमिका में है और काफ़ी अच्छा करते नजर आते हैं और वो एक कास्टिंग डायरेक्टर भी हैं और एक्टिंग तो उनकी वाकई बहुत अच्छी है। तो दोनों चीज़ों के बेस पे कहा जा सकता है कि वो अपने कैरेक्टर में काफ़ी न्याय करते दिखते हैं। इधर सुप्रिया पाठक बहुत अच्छा दिख रही हैं, Taapsee Pannu की बात ही क्या किया जाए, ग्लैमरस भी हैं। ट्रेलर में आपको ग्लैमर भी दिखेगा, कुछ रोमांटिक सीन भी दिखते हैं, यानी कि फिल्म में रोमांटिक सीन भी होगा और, और इमोशन भी है और जुझारूपन भी है, तो ये सारी चीज़ें आपको देखने को मिलती हैं। तो उम्मीद की जा सकती है कि जब 15 अक्टूबर को ZEE5 पर यह फिल्म रिलीज़ होगी तो कुछ नया करेगी, लोगों को अपनी ओर आकर्षित करेगी। इस फिल्म के डायरेक्टर हैं आकर्ष खुराना और उनकी मेहनत इसमें दिखती है। आज के video में इतना ही, अगले video में फिर से होंगे इंटरटेनमेंट की एक और खबर को लेकर हाजिर। तब तक के लिए अपना रखिए ख्याल। नमस्कार।